इस समय बहुत किसान भाई बाग लगाने की तैयारी कर रहे हैं या बाग लगा रहे हैं। साधारणतः वर्ष में तीन बार बाग लगाया जाता है। जहाँ पर पानी की सुविधा हो, आप फरवरी में भी बाग लगा सकते हैं, आप जुलाई के महीने में बाग लगा सकते हैं और आप सितंबर में बाग लगा सकते हैं। मेरा ये अनुभव रहा है कि मैंने प्रत्येक महीने में पौधे लगाए हैं और पौधों की जो बढ़वार है या सफलता है वो इस बात पर निर्भर करती है आप उनकी देखरेख किस प्रकार करते हैं। किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी। अभी मैं पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के टूर पर गया था। वहां मैंने कुछ भाइयों के यहाँ देखा कि जिस प्रकार से उनके पौधों का समय हो गया था, कुछ के एक साल के थे, कुछ के चौदह महीने के थे, कुछ के छः महीने के थे, उतनी बढ़वार नहीं थी उनकी। इसका मुख्य कारण जो मुझे समझ में आया है वो मैं आप सबके साथ आज साझा करने जा रहा हूँ। किसान साथियों, बाग लगाना एक कला है और आप ये मत सोचिए कि जैसे ही मेरा खेत खाली होगा मैं गड्ढे करवा दूंगा, उसमें थोड़ी खाद डाल दूंगा और उसके एक महीना बाद जो है ना उसमें जब बरसात शुरू होगी पौधे लगा दूंगा और मेरा बाग दो साल में तैयार हो जाएगा। हो भी सकता है, बहुत अच्छा भी हो सकता है, ख़राब भी हो सकता है और बहुत ख़राब भी हो सकता है। आप इनमें किन बातों का ध्यान रखें मैं ये बताऊंगा, और बाग लगाने से पहले जो कम से कम तैयारी है वो किस प्रकार करें उस पर एक लेख भी छोटा सा दो पेज का मैंने लिखा है, आप उस लेख को पढ़ें जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के दिया।
किसान साथियों।
अगर आप बाग लगाने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले एक काम अवश्य करें। आप उस खेत को जब खाली कराएं तो उसकी मिट्टी लेकर मिट्टी की जांच कराएं। अब मैं एक उदाहरण के स्वरूप में लेता हूं कि आप जुलाई में बाग लगा रहे हैं तो आप फरवरी से एक काम करिए कि जैसे ही आपका खेत खाली होता है उसकी बहुत गहरी जुताई करिए। पहले मिट्टी टेस्ट कराई, फिर बहुत गहरी जुताई कराइए जिसे हम पलटी पुलाव कहते हैं। बहुत गहरी जुताई कराने के बाद में आप उसको कम से कम पंद्रह दिन की धूप लगाएं। इससे सोलराइजेशन होगा, जो ज़मीन की कैपिलरीज हैं, जो उसके छिद्र हैं वो खुलेंगे और पानी नीचे जाना शुरू होगा। जो हानिकारक कीटाणु हैं उनकी मृत्यु होगी, वो ख़त्म हो जाएंगे।
उसके बाद आप उसमें लेजर से उसे एक सार कराएं। एक सार कराने के बाद आप उसमें कम से कम दो ट्रॉली प्रति एकड़ अच्छी सड़ी हुई गोबर की खाद, ट्राइकोडर्मा, बवेरिया बशियाना और मेटारिजियम अनासपोली, ये तीन चीज़ें मिलाकर या इसमें एक सुडोमोनास, इस अच्छी गोबर की खाद को आप ट्राइकोडर्मा, बवेरिया बसियाना और सुडोमोनास, इन तीन चीज़ों को एनरिच करके, परिष्कृत करके आप अपने खेत में डालें और फिर उसमें पानी दें। जब आप उसमें पानी देंगे तो उसके बाद बुहाई कर आप उसमें ढैंचा अवश्य बोएं। ढैंचा या सनी जिसे हम बोलते हैं, ये कम से कम जब वो 45 दिन का हो जाए तो उसको उसमें क्रश कर दीजिए, उसको हैरो से काट दीजिए और उसमें कम से कम 10 से 15 दिन तक पानी भरिए। जब वो पानी भरेगा तो उसके बाद में जब बुहाई करोगे तो आपका खेत तैयार होगा नए पौधे लगाने के लिए। आप पहले की मिट्टी टेस्ट कराइए और बाद की मिट्टी टेस्ट कराइए और आपको इसका अंतर पता चल जाएगा। उसके बाद 15 जून तक आप उसमें गड्ढे करा दीजिए। गड्ढे कम से कम दो बाई दो बाई दो का अवश्य कराएं। अगर गोल भी कराएं तो कम से कम वो डेढ़ फुट, अगर हो सके दो फुट का गोल हो और गहरा भी दो फुट का हो। जो मिट्टी निकलेगी उसमें कम से कम आप 10 किलो अच्छी सड़ी हुई गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट उसमें डालिए, एक किलो नीम की खली अवश्य डालिए और उसमें फिर ट्राइकोडर्मा और बवेरिया बसियाना आप, और इस बार मेटारिजियम अनसपोली मिलाकर डालिए उसमें। ये वाइट गरब के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। वाइट गरब की समस्या जो मैंने देखी है वो हरियाणा और राजस्थान के एरिया में बहुत देखी है। अब आप उस गड्ढे को भर दीजिए ये सब मिलाकर और उसमें पानी दे दीजिए या बरसात आने का इंतज़ार कीजिए। जब पहली बारिश हो जाए तो पौधे लाइए और वहाँ पर पौधारोपण करिए। ये तो हुई एक बात। कुछ भाई कहेंगे कि हमारे यहाँ बारिश कम होती है, हम ढैंचा जून में लगाएंगे, तो मेरा सुझाव है कि वो दो में से कोई एक काम करें। आप जून में ढैंचा बोएं जब बारिश हो जाए और उसको जून जुलाई के बाद अगस्त में उसको क्रश करें और सितंबर में अपना खेत तैयार कर लें। आप सितंबर के अंत में, जो सितंबर का महीना होता है उसके अंत में आप वहाँ पर गड्ढे खोदकर उनमें वही सब चीज़ डालिए जो मैंने बताई है और उनको बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद वहाँ पर निशान लगा दीजिए और उस खेत में कोई भी अंतर्वर्तीय फसल लगाइए, यानी कोई भी इंटरक्रॉपिंग करिए। आप चना लगाइए, आप मूंग लगाइए, आप सरसों लगाइए। ये चीज़ें अधिकतर आपकी फरवरी के अंत तक कट जाती हैं या पंद्रह मार्च तक कट जाती हैं।
जो पौधों की लाइन है वो सिर्फ एक ध्यान रखना है कि वहाँ पर आपको उस लाइन में जगह छोड़नी है आपको। जैसे ये मेरी लाइन है तो आप इस पौधे के दो फीट इधर दो फीट इधर एक नाली बना दीजिए और इसको छोड़कर आप बाकी सब में सरसों बो दीजिए। जब फरवरी का महीना आएगा आप उसमें पौधे तब लगाएं या आप पौधे सितंबर में लगाएं। अगर आपके यहाँ अधिक पाला नहीं पड़ता है तो आप सितंबर के अंत या अक्टूबर के पहले हफ्ते में भी लगा सकते हैं। अगर पाला पड़ता है तो मैं कहता हूँ कि आप पौधे फरवरी में लगाएं तो बहुत अच्छा होगा। और फरवरी लगाकर आपके पौधे जून तक ठीक हो जाएंगे, अच्छी तरह चलने लेंगे और बरसात में बहुत अच्छे पौधे ग्रो होंगे। किसान साथियों, बाग लगाकर ये मत सोचिए जैसे कुछ लोग ख्वाब दिखाते हैं कि बाग लगा लो, दो साल में बाग तैयार हो जाएगा, फिर हम उसे ठेके पर दे देंगे और उससे हमें आमदनी बिना कुछ करे आ जाएगी। मैंने ऐसे कई भाई देखे हैं जो मिले हैं बाग लगाते हुए, उन्होंने ज़मीन किसी को दे दी कि आप इसमें कोई फसल ले लो और हमारे पौधों की देख रेख करो। उन्होंने वहाँ पर जाकर भी नहीं देखा है और वहाँ पर उसने ऐसी फसल ली है, बेल वाली फसल ली है जिसे पानी की अवधि का आवश्यकता होती है और ऊपर से बारिश अधिक हो गई तो आपके पौधे स्वयं ही मर जाएंगे या बहुत नुकसान हो जाएगा। किसान साथियों, मैं कभी भी लोगों को ये नहीं कहता कि आप तुरंत पौधे लगा लें। जो भी मेरे पास पौधे लेने आते हैं मैं उनको सलाह देता हूँ। वह सलाह उस बात पर निर्भर करती है उनके पास सिंचाई के क्या साधन हैं, उनकी ज़मीन कैसी है, वो क्या काम करते हैं और बाग लगाने के पीछे उनके मन में क्या उद्देश्य है। उसके बाद मैं सलाह देता हूँ, मान लेते हैं तो ठीक है, नहीं तो पौधे लेकर वो चले जाते हैं। ये प्रस्तुति आपको कैसी लगी आप कमेंट में अवश्य बताएं। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे।